हेलो ट्रेडर्स, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कल के दिन मार्केट में क्या होने वाला है। कल है सेंसेक्स की एक्सपायरी, लेकिन उससे पहले बात करें पिछले दो दिनों में मार्केट में क्या हुआ। वेडनेसडे की बात करें, Banknifty की एक्सपायरी थी, कोई मोमेंटम नहीं मिला, प्रीमियम डिके हुए और बहुत सारे ट्रेडर्स के लॉस हुए। वहीं दूसरी ओर आज Nifty की एक्सपायरी थी, लेकिन Banknifty में कोई मोमेंटम नहीं था। जो ट्रेड यहाँ पर लिया था उल्टा बीस तीस पॉइंट नीचे की साइड में ही हमारा जाकर के क्लोज हुआ। Nifty में हमने जो प्रीमियम दिया था मोमेंटम ज़्यादा नहीं आया, लेकिन हमने बॉटम से पकड़ा और प्रीमियम हमारा डबल पे जाकर के क्लोज हुआ। जहां हमने एंट्री 185 पर दी थी, 170, 175 तक गया था, क्लोजिंग आई 130, 120 की। उसके बाद एक हीरो जीरो ट्रेड प्लान किया था, बट वो एडवांस ट्रेड था, उसमें भी एंट्री नहीं आई। हमने 20 से 25 के बीच में, जो स्ट्राइक प्राइस मुझे रिकॉल नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन 20 से 25 के बीच में दिया था, 28 का लो मार के फिर 63, 64 तक भी गया था, तो उसमें भी एंट्री नहीं मिली। तीसरा ट्रेड, बहुत सारे लोग फ्री चैनल में भी हैं इसलिए मैं बताना चाहता हूँ, हमारे पेड चैनल में तीसरा ट्रेड था एक Nifty के अंदर ही, जिसमें हमने सिक्स टू नाइन के बीच में, सेवन टू नाइन के बीच में एंट्री दी थी और वो ट्रेड भी हमारा कॉस्ट पे ही हम लोग निकले, मतलब ग्यारह बारह रुपये तक गया था या फिर पंद्रह सोलह भी शायद ऊपर गया था, मुझे ढंग से याद नहीं है, और हमने एग्जिट कॉस्ट पे ही कर दिया था। रीज़न भी यही था क्योंकि थीटा डिके हो रहा था, मोमेंटम हमें मिला नहीं। तो आज कुछ खास बड़ा पैसा नहीं बना होगा Nifty के एक ट्रेड में, जहां प्रीमियम डबल हुआ था वहीं पर थोड़ा बहुत पैसा मिल गया होगा। Banknifty में मोमेंटम नहीं था, इसलिए थोड़ा सा लाइक बोल सकते कि स्ट्रगल है ट्रेडर्स के लिए, हम लोगों के लिए भी बहुत बड़ा स्ट्रगल है। क्यों? क्योंकि जब मोमेंटम नहीं होगा तो एनालिस्ट कुछ नहीं कर सकता। हाँ ये बात है, कल हमें लग रहा है एक थोड़ा गैप डाउन खुल सकता है, तो वहाँ पर आप लोगों के साथ पैसा बन जाए बीटीएसटी ट्रेड में। चलिए अब हम लोग बात करेंगे कि Banknifty कैसा लगता है कल के दिन, Nifty कैसा लगता है, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करते हैं। तो Banknifty क्लोजिंग हमारी फ्लैट टू पॉजिटिव 51,473। अब यहाँ से क्या लगता है, क्लोज 51,470 अराउंड हम लोग क्लोज हुए। नीचे 51,250 हमारा यही पॉइंट रहेगा, कल भी यही हमने एक निकाल के रखा था सपोर्ट जोन, ये इसके पास में एक हमारा सपोर्ट एरिया रहेगा, ये पहला सपोर्ट एरिया है, इसको तोड़ा तो 51,000 नीचे और तीसरा 50,400। 51,000 राउंड के स्ट्राइक प्राइस से एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है हमारे लिए, तो ये कल के दिन में ध्यान में रखना है आप लोगों को। और उसके साथ साथ में हो सकता है यहाँ तक मार्केट एक बार टेस्ट करे। हमें ये लग रहा है कि अगर देखिए सेल ऑफ आता है, ग्लोबल सेल ऑफ जिस हिसाब से आया है, या फिर हमें Nifty भी थोड़ा सा यहाँ से वीकर लग रहा है, तो Banknifty लॉन्ग टर्म में आने वाले थ्री टू फोर वीक्स में हमें ऐसा लग रहा है कि Banknifty 49,800 वापस से रिटेस्ट करेगा एक बार, जो कि है डिमांड जोन।
ऐसा हमें लग रहा है। अब नहीं होता है ऐसा, ऊपर की साइड भाग जाता तो हमारे पास स्टॉप लॉस है 52,000 पर, ये हमारा एसएल लेवल रहेगा या फिर ये हमारा रेजिस्टेंस लेवल भी रहेगा आने वाले टाइम के लिए। आप लोग अगर कोई पोजिशनल शॉर्ट्स बनाना चाहता है, लेकिन एसएल आपको ट्रेल करना जरूरी है क्योंकि 51,000 पर सपोर्ट लिया, ग्लोबल कुछ अच्छा हो गया तो हो सकता है हम लोग ऊपर की साइड जाएं, नहीं तो नीचे की साइड डाउन साइड मैंने आपको बता दिया कि डाउन साइड हमें मिल रहा है 1400 1600 पॉइंट्स हमें डाउन साइड मिल सकते हैं, ये प्रॉफिट हो सकता है, लेकिन उसके सामने रिस्क हमारी रहेगी 500 पॉइंट्स की। तो जो ये रिस्क लेकर के ट्रेड करना चाहता कर सकता है। अगर 52,000 तोड़ दिया तो फिर ऊपर में हमारे पास बाइंग साइड का सिग्नल बन जाएगा 52,500 और 53,000 तक भी Nifty यहाँ से, Nifty बैंक यहाँ से जा सकता है। तो अपसाइड भी बता दी, डाउन साइड भी बता दी। अब आपको करना क्या है, शॉर्ट करना है fifty one thou-, fifty one thousand nine fifty से 52,000 के बीच में, या फिर इसके पास में जितना है वहाँ पर आपको शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन आपकी बनानी है, तो आपका स्टॉप लॉस कम रहेगा, रिस्क कम रह जाएगा। अब अगर किसी को बाइंग, बाइंग ही करनी है तो वो करेगा 51,000 के पास में एक बार दो सौ ढाई सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाएगा, अगर वो ट्रिगर हो जाता है तो फिर 49,800 जो कि डिमांड एरिया वहाँ पर बाय करेंगे। तो दोनों तीनों मैंने आपको कंडीशंस बता दी। कल के दिन जैसा प्राइस एक्शन रहेगा वैसा हम लोग ट्रेड करेंगे। हमारी स्ट्रेटेजी मैंने आपको क्लियर बता दी थी। आ, कल का जो लाइव सेशन देखा होगा कि हम लोग next two to two to three trading session में हम लोग की स्ट्रेटेजी रहेगी सेल्स ऑन राइज। आज भी हमें मिला, गैप अप मिला, वहाँ पर हमने सेल किया, लेकिन अनफॉर्चुनेट प्रीमियम्स इतने टिके हुए कि फ्यूचर तो वहीं पर जाकर क्लोज हुए, या फिर फ्यूचर्स तो जहाँ पर हमने शॉर्ट की पोजीशन दी थी वहाँ से नीचे ही क्लोज हुए, बट ऑप्शंस के प्रीमियम गल गए। तो वो चीज़ हो सकता है देखने को हमें मिले। व्यू हमारा अभी भी सेल ऑन राइज का Banknifty के अंदर। अब बात करेंगे Nifty की। Nifty में हमें अब शॉर्ट करने के लिए पता है क्या अच्छा लग रहा है, ऑटो सेक्टर। आज Nifty क्लोजिंग दिया 25,145, लगातार दूसरे दिन, कल भी हमने 80-90 पॉइंट नीचे क्लोजिंग देखी, आज भी 50 पॉइंट नीचे हम लोग देख रहे हैं। 25,145 की हमारी क्लोजिंग है, क्लोजिंग हमारी ठीक है, दो सेकंड गाइस, हाँ 25,145 हमारी क्लोजिंग है। सपोर्ट 25,480, ये हमारा पहला सपोर्ट का काम करेगा 25,080। दूसरा सपोर्ट है 25,000 से 497। ये सपोर्ट हमारा इसलिए बन रहा है क्योंकि यहीं पर प्राइस ने एक बार रिजेक्शन ले लिया था, या फिर एक ये लो वाला है तो ये एरिया है, नहीं तो हमें stop loss, clear stop loss चाहिए 25,000 से लेकर के 24,970 के बीच में आपका स्टॉप लॉस रहेगा। इसके नीचे गया तो Nifty ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। अभी भी सेल ऑन राइस की स्ट्रेटेजी है, लेकिन हमें सेल कहाँ पर करना है, ये प्राइस पॉइंट के पास में, इसके जितना नज़दीक है 25,300 के पास में मिल जाए, अगर मतलब यहाँ से सौ सवा सौ पॉइंट Nifty बढ़ जाता है तो वहाँ पर हम लोग शॉर्ट सेलिंग की पोजीशंस बना लेंगे। टारगेट्स हमारे 25,000 तक के रहेंगे, और अगर ये ब्रीच कर करके सस्टेन कर दिया तो नीचे हम लोग 24,850 और 24,500 तक देख सकते हैं। अब इनको गिराने के लिए सबसे पहले कौन शुरुआत करेगा? जो शेयर्स उल्टे सीधे बढ़े। ऑब्वियसली हम लोग ऑटो सेक्टर में एक देख रहे हैं कि एक सेल ऑफ आ सकता है, जहाँ पर मारुति, एम एन एम ये और हो सकता है हीरो मोटो को भी पार्टिसिपेट कर ले। जिस हिसाब से तेज़ी बनी थी जब सेल्स के नंबर आए थे इन स्टॉक्स के, जिस हिसाब से भागे थे उस हिसाब से हमें लग रहा है कि जब करेक्शन भी आएगा उस हिसाब से इनके अंदर करेक्शन आ सकता है। तो देखते हैं कि भाई कल के दिन कैसा मार्केट रहने वाला है और हम एक डिटेल एनालिसिस करेंगे जिसमें एफ I D S का डाटा भी रहेगा। आज भी हम लोग एक बार ही डिस्कस कर लेंगे, एफ I S का डाटा कल का हमारे पास रहेगा, लेकिन फिर भी हम लोग एक बार यहाँ पर एफ I S का डाटा आपको बताते कि भाई कैसा लग रहा है। यहाँ पर एफ I D S बहुत बढ़िया डाटा निकल करके आया था, इसलिए मैंने सोचा एक बार आपके साथ में डिस्कशन कर लें। एफ I S देखिए फोर्थ सितंबर को जो चीज़ मैंने आपको बोली थी कि डाटा बाइंग साइड आ सकता है इनका, 975 करोड़ का इन्होंने बाय किया कैश में और डी I S ने कैश में बाय किया 97.35 करोड़ का। ये इन्होंने पता कल कैश में क्यों बाइंग की, क्योंकि इन्हें मार्केट है ना नीचे से थोड़ा ऊपर लाना था, गैप डाउन जो खुला था। अब इसके पीछे रीजन क्या था, क्योंकि ये लोग फंस गए थे। ये लोग कब फंसे थे, दो तारीख को ये लोग फंस गए थे। इन्होंने जो पोजीशन अपनी बनाई थी बाइंग की, वो उनको पोजीशन को लिक्विडेट करना था। तो उन्होंने दिमाग लगाया कि भाई ठीक है, थोड़ा बहुत हम लोग कैश में बाय कर लेंगे, हम लोग स्टॉक्स और इंडेक्स में हम लोग शॉर्ट पोजीशन बना लेंगे। तो आप देखिए यहाँ पर इंडेक्स फ्यूचर्स इन्होंने सेल किए थे 1333 करोड़ के, और उसके सामने स्टॉक फ्यूचर्स भी इन्होंने fifty five hundred five thousand five forty one crore के इन्होंने सेल किए थे। मतलब इन्होंने मेजोरिटी माल अपना निकाला कैश में बाइंग दिखा करके। और अब लग रहा है आने वाले हम लोग, मुझे तो लगता है नेक्स्ट वीक भी सेल ऑफ रहेगा और कल के दिन भी सेल ऑफ एक आना चाहिए। अब आपको क्या लग रहा है कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए, और ऐसे लॉन्ग वीडियो के लिए हमें फॉलो करिए। अब आप लोग अगर ये चाहते हो कि हम लोग डिस्कस करें कि कहाँ पर कितने शॉर्ट्स हैं, ओ आई डाटा क्या है और डिटेल एनालिसिस चाहते हो तो भी कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। वैसे उस तरीके से हम लोग अब वीडियो अपना प्लान करना शुरू कर देंगे। Thank you guys.